अगर मैं कहूँ कि धान की फसल में एक ऐसा भी स्टेज आता है कि जिस स्टेज में दिन के एक निश्चित समय में अगर हम कोई भी चीज़ का spray करते हैं, यहाँ तक कि अगर पानी का भी spray करते हैं, तो हमारी बहुत सारी बालियों में दूध नहीं बनता, दाना नहीं बनता और बालियाँ खाली रह जाती। आइए आज ऐसी ही एक छोटी सी मगर बहुत अहम जानकारी मैं आप लोगों को देने की कोशिश करता हूँ और ये भी बताने की कोशिश करेंगे कि फसल की उस स्टेज में अगर हमें कोई कृषि रसायन का spray करना पड़े तो दिन के किस समय हमें करना चाहिए ताकि मेरा बाली भी सुरक्षित रहे और हमारा जो पेस्ट है उस पेस्ट प्रॉब्लम से भी हम अपनी फसल को बचा सकें। देखिए, धान की फसल में जो परागण होता है वो सुबह के टाइम पे होता है और सुबह आठ बजे से लेके जो दस बजे का टाइम होता है, ये पीक पॉलिनेशन का यानी मेन जो परागण का टाइम है वो यही होता है। इसके पीछे दो कारण है। पहला कारण ये है कि सुबह के टाइम पे जो ह्यूमिडिटी रहता है वो पॉलन को एक्टिवेट करता है, पॉलिनेशन करने के लिए एक्टिवेट करता है, पहला कारण। दूसरा कारण ये है कि उस समय हमारा जो फसल रहता है वो फसल हीट स्ट्रेस के दबाव में नहीं रहता है। तो ये देख दो कारणों से आप देखिएगा, सुबह के टाइम पे अगर मौसम साफ है तो पत्तियों के ऊपर देखिएगा मोती जैसे छोटे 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 पानी के कण दिखाई देते हैं, जो ओस के कण दिखाई देते हैं। तो अगर मौसम साफ है तो यही आठ से लेकर दस बजे के बीच में इसका पॉलिनेशन होता है। हाँ, थोड़ा सा फ्लोरल बायोलॉजी को समझने की कोशिश करते हैं। मैं कोई भी एक बाली लेता हूँ। अब ये देखिए, ये बाली है हमारे हाथ में। ये जो देख रहे हैं ये फ्लैग लीफ है और ये जो देख रहे हैं ये हमारा क्या है, ये पेनिकल है। और इसको हम एक एक दाना को जो सिंगल सिंगल होता है इसको हम स्पाइकलेट कहते हैं, बराबर है। अब इसका पॉलिनेशन देखिए, पॉलिनेशन कैसे होता है ये मैं दिखाता हूँ। फ्लोरल बायोलॉजी की अभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये देखिए इसके अंदर से अभी बाली निकल रहा है, बराबर है। तो इसको गौर से देखिए, इस जगह पे हमारा ये इसमें से गाभा बना हुआ है, इसमें से अब ये बाली निकलेगा, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। ये देखिए ये किस तरीके से यहाँ से ये बाली बाहर आएगा, ये हमें दिखाई दे रहा है। अब उसके आगे के स्टेज आप यहाँ देख सकते हैं। इसके ऊपर देखिए पीले पीले डस्ट होते हैं, ये दिखाई दिया। ये जो पीले पीले डस्ट देख रहे हैं, मैं इसके ऊपर गिरा रहा हूँ। ये जो सारे डस्ट देख रहे हैं, देखिए कितने सारे डस्ट यहाँ पे इकट्ठा हो गए हैं। ये कुछ इंसेक्ट भी आ गए हैं यहाँ पे। ये जो पीले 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 डस्ट आप देख रहे हैं, ये सारे क्या है, ये सारे पोलन है। देखिए मेरे हाथ के ऊपर भी लगे हुए हैं। यहाँ पे मैं और दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये अभी पोलन मैं गिरा के आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए ये सारे पोलन है जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, बराबर है। इसी से परागण होता है। तो हो क्या रहा है, ये सारे पोलन देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारे पोलन है, बराबर है।
मैंने अभी पराग आप लोगों को दिखाया कि जिससे पॉलिनेशन होता है। अब आइए पॉलिनेशन होता कैसे है वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये दाना देख रहे हैं, इस दाने को मैं निकाल रहा हूँ और निकाल के खोल के दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए, ये दो देख रहे हैं, ऐसी ही मुंह खुला हुआ रहता है, इसको कहते हैं लीमा, इसको कहते हैं पेलिया, बराबर है। यहाँ पे देख रहे हैं बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है, लीमा और पेलिया, ऐसे मुँह इसका खुल जाता है। कब? अगर मौसम मेरा साफ़ है तो साफ मौसम में सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे के बीच में ये सुबह का टाइम पे खुल जाता है। इसके बाद इसमें सेल्फ पॉलिनेशन होता है, बराबर है। सेल्फ पॉलिनेशन आधे घंटे के अंदर में हो जाता है और फिर इसका मुंह बंद हो जाता है। लगभग 97-98% धान में जो पॉलिनेशन होता है वो सेल्फ पॉलिनेशन ही होता है, बराबर है। तो अब ये परागन हो गया, परागन होने के बाद इसका मुंह बंद हो गया, गुंडी बंद हो गया। उसके बाद इसमें दूध बनेगा, इसमें दाना बनेगा। ये जो खेत है, इस खेत में अभी इस समय जो है ये सात आठ दिन के अंदर अंदर में पूरी परागन इसमें हो जाएगी, बालियाँ यहाँ पे बाहर आ जाएगी। अब होता क्या है, मौसम मेरा साफ़ है, इसका जो मुंह है ये मुंह इसका खुला हुआ है परागन के लिए। अब इस समय क्या हुआ, मैंने उठा के मैंने किसी केमिकल का spray कर दिया, इवन पानी का भी spray कर दिया, तो ये घुंडी के अंदर जब पानी चला जाएगा तो जाहिर सी बात है इसमें परागन नहीं होगा। सर कि इसमें हमारे खेत के अंदर क्या हो सकता है, इसमें हमारे खेत के अंदर हॉपर हो सकता है, जो बीपीएच है, बीपीएच हमारे खेत में हो सकता है। इसमें हमारे खेत में शीत ब्लाइट हो सकता है, इसमें इस स्टेज में हमारे खेत में ब्लास्ट हो सकता है, लीफ ब्लास्ट हो सकता है, नेक ब्लास्ट हो सकता है, नोड ब्लास्ट हो सकता है। हो सकता है मेरे को spray करने की ज़रूरत पड़े आ, इसके लिए, फॉल्स स्मार्ट के लिए, हल्दी गांठ के लिए। तो पता चला कि मैं इस खेत में spray करने जा रहा हूँ और सुबह के टाइम पे spray कर रहा हूँ, जब इसका जो ये लीमा और पेलिया ये खुला हुआ है और यहाँ पे परागन होने वाला है, इस गुंडी के अंदर पानी चला गया, तो जब भी पानी चला गया, कोई भी केमिकल चला गया, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे परागन नहीं हो पाया। तो उस दौरान जिस समय मैं फ्लावरिंग के टाइम पर सुबह के टाइम पर spray कर रहा था, जितने मुँह खुले हुए थे वो सारे स्टेराइल बाली होंगे, यानी बिल्कुल बंजर बाली होंगे, उसमें दूध नहीं बनेगा, उसमें दाना नहीं बनेगा। तो मैंने तो एग्रोकेमिकल का spray किया अपने पेस्ट से अपने फसल को बचाने के लिए, लेकिन मेरे अनजाने में मैंने शायद एक बहुत बड़ा अपना नुकसान उठा दिया, बराबर है। आपने बाद में देखे होंगे कि हमें बाली सूखी हुई दिखाई दे रही है, सफ़ेद दिखाई दे रही है, दूध नहीं है, दाना नहीं है, हम गोभ की सुंडी समझ के खींच रहे हैं, लेकिन अंदर कोई सुंडी फुंडी कुछ नहीं मिल रहा है। दरअसल उसका कारण यह है जो मैंने अभी आपको बताया। तो हमें क्या करना चाहिए? अब मान लीजिए मेरे खेत में हॉपर लगा हुआ है, मेरे खेत में ब्लास्ट लगा हुआ है, नेक ब्लास्ट नोट ब्लास्ट लगा हुआ है। अब मैं अगर spray करूंगा उस समय तो क्या होगा, मैंने आपको बता दिया, आपने देख लिया। और अगर हमने spray नहीं करेंगे तो क्या होगा, दुश्मन मेरे खेत को बर्बाद कर देगा। तो मैं क्या करूं ताकि सांप भी मरे और लाठी भी ना टूटे, आइए उसके बारे में चर्चा करते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि अगर मौसम साफ है तो 10 बजे तक हमारा परागन हो जाएगा। जब परागन हो गया तो हमें कोई डर नहीं है। तो मैं राय दूंगा दिन के फर्स्ट हाफ में spray ना करें, मैं 10 बजे नहीं बल्कि मैं कहूँगा कि कोशिश करें ऐसे खेतों के अंदर 2 बजे के बाद हम इसके अंदर spray करने के लिए उतरें, बराबर है। अब आप कहेंगे साहब मैंने तो लेबर ले आया, अब मैं क्या करूं? तो मैं राय दूंगा आप लोगों को, अगर हमारे खेत में बाली में दाना बन चुका है, जैसे मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं, मान लीजिए इस बाली में देखिए, जैसे इस बाली के अंदर हमारा दूध और दाना दोनों बन चुके हैं, बराबर, इसके मुंह बंद हो चुके हैं, इसमें पॉलिनेशन हो चुका है। ऐसे जो खेत है, इस खेत में आप पॉलिनेशन को मद्देनजर रखते हुए किसी भी समय spray करा सकते हैं, बराबर है। अब मान लीजिए दूसरा खेत है, दूसरे खेत में क्या है, ये देखिए ऐसे अगर है, यहाँ पे देखिए, ये मान लीजिए ऐसे गाभे के अंदर बाली है, अभी हमारा बाली नहीं निकली है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बाली अभी नहीं निकली है, तो हम इस खेत में spray कर सकते हैं, बराबर है। ऐसे जो खेत होंगे, इन खेतों में मैं क्या करूँगा, सुबह के टाइम पर हम लेबरों को लगा दूंगा, वहाँ पे वो spray करेंगे इस खेत में। और दूसरा जो इस खेत में जहाँ पे दूध और दाना बन चुका है, इस खेत में हम जब मर्जी spray कर सकते हैं, पॉलिनेशन को मद्देनजर रखते हुए। जिन खेतों में अभी परागन चल रहा है, इस खेत में इस तरीके की पॉलन हमें मैक्सिमम दिखाई दे रहा है खेत के अंदर, हम उस खेत में क्या करेंगे, हम सुबह के टाइम पे बचा लेंगे, दो बजे के बाद वहाँ पे spray करेंगे। साथियों, अगर इस तरीके से हम अपना spray शेड्यूल बनाएंगे तो जाहिर सी बात है कि हमारा जो फसल है उस फसल से हम अच्छा पैदावार ले लेंगे। मेरा मानना है कि ये छोटी सी जानकारी शायद हमारे कुछ किसानों के काम आ जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।